तो फ्रेंड्स आज का इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग जो है फ्रेंड्स play store से कोई भी एप्लीकेशन को जो है sd card में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है फ्रेंड्स जब भी आप play store से कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो वो डायरेक्टली जो है फ्रेंड्स आपका फ़ोन मेमोरी में इंस्टॉल होता है और आपका फ़ोन मेमोरी जो है फुल हो जाता है। फुल होने फ़ोन मेमोरी जो है फ्रेंड्स फुल होने के कारण से आपका मोबाइल जो है हैंग होता है एंड मोबाइल में जो है मतलब मोबाइल हीट होता है। तो ये ऐसा प्रॉब्लम वगैरह जो है आपको देखना पड़ता है। तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग जो है अपना sd card में जो है फ़ोन मतलब मोबाइल का sd card में कैसे सारा एप्लीकेशन को जो है इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है आप अगर sd card में इंस्टॉल करते हैं तो आपका मोबाइल भी हैंग नहीं होता है, क्योंकि आपका स्टोरेज खाली होता है पूरा और आपका मोबाइल जो है हीट भी नहीं होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और साथ में जो है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है मेरे पास रेडमी का फ़ोन है। फ्रेंड्स अगर आप लोगों के पास सैमसंग है तो आपको जो है सैमसंग है तो फ्रेंड्स सिंपली आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद जो है फ्रेंड्स आपको स्टोरेज वाला सेटिंग में जाना है। यहाँ से सर्च कर लेना है स्टोरेज, और स्टोरेज में जो है जाने के बाद जो है फ्रेंड्स सबसे ऊपर में मिल जाता है आपको, आप कहाँ पे इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे पास रेडमी है तो रेडमी में जो है मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो यहाँ रेडमी में जो फ्रेंड्स स्टोरेज सेटिंग देखने को नहीं मिलता है, मतलब यहाँ यहाँ से नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है फ्रेंड्स आपको सिंपली अबाउट फ़ोन में जाना है। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पे आपको M I U I version जो है फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोगों को जो है friends simply Android version M I U I version को जो है मतलब सात बार क्लिक करना है। M I U I version जो है इसको सात बार क्लिक कर कीजिएगा तो आपका डेवलपर ऑप्शन जो है ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है मेरा डेवलपर ऑप्शन ऑलरेडी ओपन हो गया है। तो यहाँ पे जो है आपको डेवलपर ऑप्शन यहाँ रेडमी मोबाइल में जो है फ्रेंड्स आपको एडिशनल सेटिंग में मिल जाएगा। तो मैं एडिशनल सेटिंग में चले जाता हूँ और यहाँ से जो है फ्रेंड्स देख सकते हैं नीचे डेवलपर ऑप्शन। तो फ्रेंड्स आपको सिंपली डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक करना है और अगर यहाँ पे ऑफ होता है तो इसको ऑन कर दीजिए आप लोग। डेवलपर ऑप्शन को ऑन कर देने कर देने के बाद जो फ्रेंड्स आपको सबसे नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद जो फ्रेंड्स आप लोगों को ऐप में यहाँ पे देख सकते हैं ऐप्स, ऐप्स में आप लोगों को जो है फ्रेंड्स यहाँ पे <clears throat> make any app eligible to return to external, हाँ फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं force allow app to write on external storage. तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं make any app eligible to be return to external storage regardless of मैनफेस्ट वैल्यू। तो फ्रेंड्स आपको जो है सिंपली इसको इनेबल कर देना है। अगर मतलब इसको इनेबल करने के बाद जो है फ्रेंड्स आपका जितना भी एप्लीकेशन play store से इंस्टॉल होगा वो सारा आपका sd card में इंस्टॉल हो जाएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे जो है आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जो है ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मेरा जो लेटेस्ट अपडेट होता है वो सबसे पहले आप तक पहुँचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।